कहीं वीडियो को वायरल करने का जो काम करता है वो thumbnail ही करता है। ऐसे ये थोड़ा सा हो गया, ठीक है, और इसमें शैडो दे देना है आप। हेलो दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Shivani amilpur official में। कैसे हो दोस्तों? I hope आप सभी बढ़िया हुई हो, व्यस्त हुई हो, मस्त हुई हो एंड स्वस्थ हुई हो। गाइस आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए। अगर आप यूट्यूब पे काम करते हो दोस्तों, आपका वीडियो में व्यूज नहीं आता है, सब्सक्राइबर नहीं आता है और वॉच टाइम नहीं आता है, तो आपका कहीं ना कहीं thumbnail भी बहुत ज़्यादा आपके चैनल पर इफेक्ट डालता है। अगर आप यूट्यूब पे काम कर रहे हो और आपको अच्छा thumbnail बनाना नहीं आता है तो ये चीज़ भी आपके चैनल पर व्यूज ना आने का कारण बन सकती है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आप thumbnail अच्छा कैसे बना सकते हो। thumbnail अगर नहीं आता ना तो आपका व्यूज ही नहीं आएगा। thumbnail अगर सीख गए ना तो आपका व्यूज बहुत अच्छे से आएगा। कहीं ना कहीं वीडियो को वायरल करने का जो काम करता है वो thumbnail ही करता है। क्लिक वेट thumbnail kaise banaye, thumbnail का कलर कॉम्बिनेशन कैसे करें जिससे thumbnail बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, कोई thumbnail को देखे तो एकदम से क्लिक कर दे, ऐसा thumbnail kaise banaye या फिर Mere Jaisa thumbnail kaise banaye, इस सभी का क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में मिलेगा विद प्रूफ। भाई डायरेक्ट आपको हम अपने वीडियो में thumbnail बना के दिखाएंगे कि आप thumbnail kaise banaye जिससे कि आपकी वीडियो पे व्यूज अच्छा खासा आपका thumbnail लेकर आ पाए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं स्क्रीन पर, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगे तो thumbnail बनाने में भी थोड़ा सा टाइम लग ही जाएगा दोस्तों। तो जो है इसीलिए ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, तो ज़्यादा बात ना करते हुए अभी से वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि आने वाला हर एक नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो चलिए फिलहाल मैं अपने फ़ोन में चलती हूँ। thumbnail के लिए आपको क्या क्या ज़रूरी आपके फ़ोन में होना चाहिए, देखिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप अपना फोटो किस प्रकार ले रहे हो। फोटो वाला thumbnail बनाने को मैंने पहले ही सिखाया था, लेकिन इस बार मैं बैकग्राउंड इरेज, मतलब जैसे कि आप फोटो लेते हो और वहाँ पे जो बैकग्राउंड होता है उसको किस तरह से इरेज कर सकते हो, दूसरा बैकग्राउंड कैसे लगा सकते हो, इस सभी का जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगा, तो आप लोग बने रहिएगा। तो आपको कौन कौन से ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, देखिए मैं जो है अभी के टाइम पर कौन कौन सा ऐप thumbnail के लिए यूज कर रही हूँ वो आपको मैं दिखाती हूँ। तो चलिए साइड में भी आपको स्क्रीन दिख रही होगी, साइड में स्क्रीन लगा दूंगी मैं। आप लोग बोलते हो स्क्रीन से ऐसे समझ नहीं आता तो आप लोग ऐसे समझ लेना, नाइट का टाइम है दोस्तों, थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा, ठीक है।
तो अभी मैं आ गई हूँ अपनी स्क्रीन पर, आप लोग देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर एक ऐप है जिसका नाम है पिक्सल लैब। एक ऐप तो ये आपको ज़रूरत पड़ेगा, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ईजिली आपको मिल जाएगा पिक्सल लैब। लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ से भी ले लीजिएगा और जो है पिक्सल लैब नाम से सर्च करके भी जा सकते हो। दूसरा जो है एक वेबसाइट से आपको अपना जो बैकग्राउंड है वो इरेज करना है, लेकिन उससे पहले जो है हम लोगों को अपना फोटो किस प्रकार लेना है, तो आपको हमेशा जैसे कि कैमरे को इस प्रकार ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ़ोन को ऐसे लेफ्ट करके एक साइड में लेना है। इधर जैसे कि ये फोटो है तो इधर साइड में आप लेंगे जब इस फोटो को, तो इधर का जो बैकग्राउंड का जगह है ये बच जाना चाहिए। और कुछ भी ऐसे करके ऐसे रिएक्शन दे दो, तो मैं ये नॉर्मली एक ऐसे फोटो ले ले रही हूँ, सिर्फ यहाँ पर ऐसे नॉर्मली फोटो ले रही ले रही हूँ। तो जैसे कि मैंने एक फोटो ले लिया, अब इस फोटो को आप लोगों को क्या करना है, जो है इसका बैकग्राउंड इरेज करना है। पहले तो मैं आपको ये फोटो दिखा देती हूँ जो यहाँ पर मैंने फोटो अभी लिया हुआ है। ये फोटो लिया है, ये खूब अच्छा नहीं आया, तो आप अपने हिसाब से अच्छा फोटो ले लीजिएगा, मैं जल्दबाजी में ले ली, ठीक है। एक फोटो लेने के बाद अब आपको क्या करना है, सीधा चले जाना है गूगल में। गूगल में जाने के बाद यहाँ से आपको बैकग्राउंड इरेज करने का ऑप्शन आ जाएगा। कैसे आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगी, एक एक स्टेप को अच्छे से समझिएगा। पाँच मिनट में thumbnail बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सर्च में क्या सर्च करना है ये चीज ध्यान से देखिए। सर्च करना है remove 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 R A R E M O V E, उसके बाद B G V G photo, इतना आपको सर्च कर देना सिंपली, कहाँ पे, गूगल पे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, इस पे फर्स्ट वाले पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जैसे ही ये इंटरफेस ओपन होता है आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अब आप लोग ये मत सोचना कैसे क्या करना है, भाई मैं पूरा पूरा आपको बिल्कुल सरल तरीके से बता दे रही हूँ। इतना सरल तरीके से आपको कोई नहीं बताएगा जितना मैं बता रही हूँ। भाई गर्मी बहुत है। तो मैं अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये इंटरफेस खुल गया है। तो यहाँ पर अपलोड इमेज पर क्लिक कर देना है। अपलोड इमेज पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फोटो लेने का जो है प्रोसेस आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना कोई भी एक वैसा ही फोटो ले लें जिससे कि आपका अभी आपने सेलेक्ट किया हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक फोटो ले ले रही हूँ, ये वाला, जैसे कि ये वाला फोटो ले लिया, इस पे डन कर दिया मैंने, ठीक है, डन कर दिया। वो वाला फोटो अच्छा नहीं आया था इसलिए नहीं लिया। अब ये फोटो लेने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये कुछ इस प्रकार हो रहा है। अभी यहाँ पर इसका बैकग्राउंड इरेज होकर आएगा दोस्तों।
ये फोटो अभी आप लोग देख सकते हो, इसका बैकग्राउंड इरेज हो चुका है, यहाँ पर अभी बिल्कुल खुल के आएगा। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है वो भी चीज़ आपको बताने वाले हैं। बस आप लोग एक एक चीज़ को, एक एक स्टेप को अच्छे से समझिए, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो मेरे यहाँ थोड़ा नेटवर्क स्लो रहता है, इस वजह से ज़्यादा प्रोसेसिंग वगैरह ले लेता है, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा। जैसे ही इसमें फोटो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बैकग्राउंड बिल्कुल भी इरेज हो चुका है, कोई भी बैकग्राउंड फोटो में नहीं है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कोई भी बैकग्राउंड फोटो में नहीं है। अब यहाँ पर आपको यह ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड का, यहाँ से सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है फोटो को, ठीक है। तो चलिए मैं डाउनलोड कर लेती हूँ। डाउनलोड करते ही ऊपर से आ गया है डाउनलोड फाइल, ठीक है। ये फाइल सीधा डायरेक्ट आपका यू जो गैलरी है वहां पे पहुंच गई होगी। चलिए मैं दिखा देती हूँ। देखिए अभी ये फोटो खींची थी, उसके बाद ये जो अभी फोटो आई है ये वही वाली फोटो है जिसका बैकग्राउंड नहीं है, ठीक है। अब जो मैंने पहले ऐप बताया था पिक्सल ऐप, इसको ओपन कर लेना भाई, ठीक है, इसको ओपन कर लेना है। देखिए जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि अभी आप लोग को दिख रहा है। अब यहाँ पर जो है पहले आपको ओके पर क्लिक कर देना है, ये वाला ओके है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका ये जो मेरा पहले से फोटो एडिट था तो मैं इसको हटा दे रही हूँ, ठीक है, दोबारा से ओपन कर ले रही हूँ। देखिए पहले से अभी यहाँ पर नया इंटरफेस ऐसे आ जाएगा आपके पास, ठीक है। ऐसा आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर साइड में देखो थ्री बिंदी होगी, यानी कि थ्री डॉट होगा, इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद इमेज साइज पे जाना है। इमेज साइज पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक और यहाँ पर ये कस्टम का ऑप्शन मिलेगा। इस पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यूट्यूब thumbnail या फिर यूट्यूब बैनर पे चला जाना है। तो मैं यूट्यूब thumbnail पे चली जा रही हूँ, ठीक है। YouTube thumbnail पे जाने के बाद दोस्तों अब आपको जो है ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पे जैसे ही क्लिक किया है, अब यहाँ पर आप लोग जो है इसका रेजुलेशन देख सकते हो, ये YouTube के साइज का बन गया। पहले ये YouTube के साइज का नहीं था। तो अभी यहाँ पर क्या करना है, ये जो न्यू टेक्स्ट है ना, इसको आपको क्या करना है, इसको यहाँ से हटा देना है। इसको यहाँ से डिलीट पर ऊपर जो है यहाँ पर देखिए ये डिलीट है, इस पर क्लिक करके इसको डिलीट कर देना है, ठीक है, ये डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको बैकग्राउंड को कलर में लेना है, तो क्या करेंगे, ये जो है नीचे ये चीजें दिख रही है ना, इस पे जाना है आपको। यहाँ पर इस वाले पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कलर का, ठीक है, ये वाला जो कलर है ना इसको, ठीक है, इस पे जाना है। थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं, इस पे कलर, भाई गर्मी बहुत है, टप टप पसीना चू रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कलर है ये मैंने अपना पहले से बना के रखा है। अगर आप लोग ये जानना चाहते हो कि ये वाले जो कलर है ये कैसे बनाए जाते हैं तो आप कमेंट करिएगा, मैं इसका भी बाद में बता दूंगी। लेकिन अभी जो है मैं सिंपली, ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा इतना, इसीलिए सिंपली आप कोई भी कलर ले लेना, प्लेन ले लेना, ऐसा लेना, हर तरह का आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये यूट्यूब इसमें कहीं अलग से नहीं लिया, ये यहीं से आ जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस वाले पर क्लिक कर देना है, इस पे, ठीक है।
इस पर क्लिक करने के बाद इंपोर्ट पर कर देना है, इंपोर्ट पर। तो चलिए मैं इंपोर्ट कर देती हूँ। इंपोर्ट करने के बाद दोस्तों अभी जो हम लोगों ने बैकग्राउंड इरेज करके फोटो लिया था उसको मैंने यहाँ पर ले लिया है, ये देख सकते हो। इस पे ओके करने के बाद अभी इस पे कोई भी बैकग्राउंड नहीं है, इसको आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इसको अपने हिसाब से थोड़ा सा क्रॉप कर लेती हूँ यहाँ पर इस तरह से, जिससे ये एडजस्ट सही से बैठ जाए, ठीक है। इसको इस तरह से लेने के बाद अब इस फोटो को भी आप फिल्टर कर सकते हो, इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर सकते हो। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा इधर करती हूँ, तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो कलर फिल्टर का। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको कम ज़्यादा करके आप अपने हिसाब से कलर फिल्टर वगैरह कर सकते हो और इसको ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो ऐसे यहाँ पर। तो आप अपने हिसाब से फोटो को एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इसको लॉक कर देना है। कहाँ से लॉक करना है, यहाँ से ऊपर से लॉक कर देना है। लॉक जैसे ही करेंगे तो आप लोगों को दिख जाएगा। लॉक करने के बाद यहाँ पर लॉक हो गई। अब ये फोटो यहाँ से बिल्कुल भी हिलेगी डुलेगी नहीं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो हम लोग टैक्स लिखते हैं वो कैसे लिखें, ठीक है। तो उसको लिखने के लिए ये जो ए वाला साइन है इस पे जाना है, ठीक है। ए वाले साइन पर क्लिक कर देना है। ए वाले साइन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर लिख दो। इस पर थोड़ा सा डबल क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे यही लिख देती हूँ, मेरे, एक मिनट, Mere Jaisa thumbnail, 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 ठीक है, Mere Jaisa thumbnail. इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। अब इसको आप अगर जैसे कि कोई बैकग्राउंड देना चाह रहे हो तो क्या करें, तो यहाँ पर आपको इधर स्क्रॉल करना है, इस पे बैकग्राउंड पर क्लिक कर देना है, इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप यहाँ पर कलर अपने हिसाब से ले सकते हो, इसको ऐसे कर देना है। अब बैकग्राउंड पे अगर इसको आप थोड़ा सा आ, मतलब सा, सा, ऐसे शेप देना चाहते हो, जैसे कि अभी ये ऐसा है तो ये शेप में आ जा रहा है, तो थोड़ा सा इस तरह से शेप दे देते हैं, ठीक है। शेप देने के बाद अभी जो इसमें लिखा है Mere Jaisa thumbnail, ये बिल्कुल दिख भी नहीं रहा है, तो इसको क्या करें जो ये दिखने लगे, ठीक है। तो इसका हम लोग क्या कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है। कलर यहाँ से हो जाएगा चेंज, यहाँ से, ठीक है, सॉरी ये बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाता है। इसको थोड़ा सा मैं इस वाले फॉन्ट का कलर चेंज करती हूँ, ठीक है, यहाँ से होगा ये। इस पे जाने के बाद इस पे वाइट कलर ले ले रहे हैं, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा अच्छा दिखने लगा है, एकदम साइड में दिख ही रहा है। तो इसको अभी हम लोग इसके फॉन्ट चेंज करते हैं, जैसे कि इसका लिखावट चेंज करते हैं। तो इसको यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखावट चेंज करने पर कुछ इस प्रकार हो जा रहा है। और इसको हम लोग अगर स्ट्रोक देंगे थोड़ा सा तो इस प्रकार दे पाएंगे, ऐसे, ठीक है, इस तरह से। तो अभी ये पूरा एडजस्ट हो गया है मेरे जैसे thumbnail, मेरा जैसा thumbnail इतना लिखने के बाद। अब मान लो यहाँ पर कोई आप अदर फोटो लेना चाह रहे हो तो क्या करोगे, ठीक है। तो अदर फोटो के लिए मैं यहाँ पर कोई एक thumbnail ही दे देती हूँ जिससे कि आप लोगों को समझ में अच्छे से आ जाए, ठीक है। मैं यहाँ पर इम्पोर्ट वाले पे क्लिक कर ली, उसके बाद यहाँ पर इस पे गई, एल्बम में गई। एल्बम में जाने के बाद आपने जहाँ पे भी अपना thumbnail बना के रखा है, मैं pixxlllab में जा रही हूँ। pixxlllab में यहाँ पर जाने के बाद ये देखिए, ये वाला मैंने thumbnail ले लिया और इस पे इसको छोटा कर दिया, ठीक है। ये thumbnail यहाँ पे लगा दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा स्ट्रोक दे दूंगी जिससे ये अच्छे से दिखाई पड़े, ठीक है। ये देखो ऐसे, ये थोड़ा सा हो गया, ठीक है। और इसमें शैडो दे देना है यहाँ से। शैडो देने के बाद अभी ये बिल्कुल हो गया। अभी देखो mere jaisa thumbnail banaye। अब यहाँ पर एक फॉन्ट और लिख देना है, बस ओनली, या फिर लिख दो Only 5 minutes में, 5 मिनट में। देखिए thumbnail पर क्लिक वेट करना बहुत जरूरी है। अभी इसमें जो 5 मिनट मैं लिख रही हूँ ना, ये क्लिक वेट है, ठीक है। Only 5 मिनट में इतना लिखने के बाद अब इसको थोड़ा सा फॉन्ट चेंज कर लेंगे, कलर चेंज कर लेंगे। कलर यहाँ पर आप लोग इसको आगे पीछे करके कलर चेंज कर हो सकते हो, ठीक है। अब रेड दे दिया है, इस पर थोड़ा सा स्ट्रोक दे देंगे। स्ट्रोक देने के बाद जो है इस प्रकार देख सकते हो, अभी दिखाई पड़ रहा है। इसमें शैडो दे देंगे साइड में, बैकग्राउंड में देखो दिख रहा है कितना अच्छा। Only 5 मिनट में mere jaisa thumbnail Only 5 minute में। उसके बाद लिख दें यहाँ पर एक चीज और लिखते हैं, बनाएं, ठीक है, बनाएं। इतना लिखने के बाद ओके कर दो। अब इसको यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे। अब इसको भी कलर देना है तो ऐसा कलर दीजिएगा जैसे कि साफ साफ जहां पर दिखाई पड़े। अब जैसे कि यहाँ पर डार्क नहीं है तो यहाँ से आप कम ज्यादा करके डार्क भी कर सकते हो, इस प्रकार ऐसे डार्क भी कर सकते हो। अब ये बनाए लिख दिया इस पे, अगर आप चाहें तो बैकग्राउंड भी दे सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बैकग्राउंड नहीं दूंगी, मुझे ऐसे ही अच्छा लग रहा है ये। बस इस पे थोड़ा सा स्ट्रोक वगैरह दे दूंगी। स्ट्रोक पे क्या होता है, बाउंड्री बन जाता है। वाइट स्ट्रोक दूंगी ऐसे और थोड़ा सा शैडो दे दूंगी। देखिए अभी कितना अच्छा बन गया है। अभी इसमें आप अगर इमोजी वगैरह डालना चाह रहे हो तो इमोजी भी यहाँ से डाल सकते हो। आ, यहाँ पर टेक्स्ट पे जाके और यहाँ से जैसे कि इमोजी लेना चाह रहे हो तो यहाँ से ये कुछ इस प्रकार इमोजी भी ले सकते हो। जैसे कि ये एक इमोजी मैंने दे दिया टेक्स्ट साइज करके, उसको आप बड़ा छोटा भी कर सकते हो ऐसे, ठीक है।
तो ये देख सकते हो आ, अभी यहाँ पर आपको कि thumbnail हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब क्या करना है भाई, अब इसको सेव कैसे करना है, ठीक है। thumbnail बन के तैयार हो गया, अब सेव करने के लिए इस पे आपको ऊपर जाना है, यहाँ पर इस पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे अभी ये सेव सेव इमेज, इस पे जाने के बाद ऐसे नहीं सेव हो जाएगा, इसको जो है कस्टम पे जाके अल्ट्रा पे करना है। अल्ट्रा पे करोगे तभी अच्छा होगा। अल्ट्रा पे करने के बाद सेव टू गैलरी कर देंगे, देख सकते हो सेव टू गैलरी कर दिया मैंने। अभी ये गैलरी में सेव हो चुका है। अब चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ गैलरी में सेव हुआ भी है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो thumbnail हमारा आ चुका है और कितना ही अच्छा लग रहा है। thumbnail हमारा बन के तैयार हो चुका है, ठीक है। और वो पिक्सल लैब पे थोड़ा ऐड दिखाता है इसलिए वो दिख आवाज आ रहा है, ठीक है। तो इसको मैं स्क्रीन को बंद कर देती हूँ पहले,
ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਂ ਕਹੀਏ, ਓ ਮੈਂ ਯਾਰ ਦਾ ਵੈਰੀ ਸਾਡਾ।
ठीक है दोस्तों। तो अभी आप लोगों ने देखा कि मैंने thumbnail कैसे बनाया। भाई गर्मी बहुत ज़्यादा है, इतनी देर में मैं पूरा भीग गई पसीने में, नाइट में वीडियो शूट कर रही हूँ मैं। तो दोस्तों आज का आप लोग को वीडियो कैसा लगा है, thumbnail बनाना आया है या नहीं आया है, क्या चीज़ समझ में नहीं आई है वो कमेंट में बता देना, नहीं आई होगी तो मैं आपको आगे कोशिश करूँगी बताने का। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाला हर एक नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।